Hello friends, welcome back to my channel Anjali mix recipe. Friends, आज की रेसिपी में बनने वाला है नींबू और हरी मिर्च मूली का अचार। इसमें कुछ भी नहीं डाल सकते हैं हम, बहुत ईजिली बन जाता है, काफ़ी टेस्टी लगता है। तो ये यूपी बिहार में खासकर बनता है। तो ये बना रही है मदर इन लॉ। तो यहाँ मैंने थोड़े मूली लिए हैं, कुछ नींबू है और हरी मिर्च है। तो मैंने इसे अच्छे से धुल के वॉश कर लिया, मतलब वॉश करके अच्छे से ड्राई कर लिया है। बिल्कुल भी इसमें मॉइस्चर नहीं होने चाहिए, नहीं तो ये जो बनता है अचार ख़राब हो जाता है बहुत जल्दी। तो यहाँ हमने इसे अच्छे से कपड़े से पोंछ लिया है। आइए काटते हैं। यहाँ मैंने एक हंसुआ लिया है जिससे हम मूली को इस तरीके से काटेंगे। मोटे मोटे पीसेस में कट करने हैं इसको, खाने में तभी बहुत मज़ा आता है। तो इस तरह मूली को काट लेंगे। आप चाहे तो मूली का छिलका उतार सकते हैं या नहीं भी उतारें, कोई बात नहीं। बिना छिलका उतारे मूली और भी टेस्टी लगता है, मूली का टेस्ट आता है। अगर छिलका निकाल दोगे तो टेस्ट नहीं आएगा। तो इसी तरीके से सारे मूली को पहले, सबसे पहले मूली को कट करेंगे। तो यहाँ हमने मूली को कट कर लिया फ्रेंड्स। लास्ट ही मूली बचा था ये कट करने के लिए, तो मम्मी इसे काट रही हैं। तो सारे मूली को मैंने काट लिया है और यहाँ पे जो हरी मिर्च है अब उसे कटिंग किया जाएगा। तो हरी मिर्च को बीच से थोड़ा थोड़ा काट दिया जाएगा इस तरीके से। पूरी मिर्च को दो भाग नहीं करने हैं, बस बीच से थोड़े थोड़े से इसमें चीड़े मार देने हैं ताकि जो रस है तो इसके अंदर अच्छे से एब्जॉर्ब हो पाए। तो मिर्ची को इस तरीके से काट लेना है। देखिए ये मिर्ची कटा है नींबू के, सॉरी मूली के अंदर। तो फ्रेंड्स मिर्ची का जो बीच वाला भाग है थोड़ा इसे काटना है पीछे वाले भाग को, और रॉन्ग साइड नहीं काटना है, राइट साइड ही काटना है मिर्ची को। सारी मिर्ची को हमने यहाँ काट रखा है, आप देखिए। अब आई है नींबू की बारी। तो नींबू को मैंने बीच बीच भाग से काट के एक प्लेट में रख लिया है। अब इसे हम इसके अंदर निचोड़ देंगे, सारे नींबू को निचोड़ देंगे। कोई क्वांटिटी नहीं रखनी है इसमें, बस हाँ तीनों के लेवल बराबर होने चाहिए, तभी बहुत मज़ा आता है। और इसमें कोई भी मसाला नहीं पड़ता है, विदाउट मसाले का ये अचार बनता है। और इसे सभी लोग बहुत पसंद, बहुत इंजॉय से खाते हैं, काफ़ी टेस्टी भी लगता है। तो इस तरीके से सारे नींबू को इसके अंदर हम निचोड़ देंगे। ये रस में ही पक जाता है, अदरवाइज़ किसी भी चीज़ की इसमें ज़रूरत नहीं होती है। तो इस तरीके से रस निकल रहा है, आप देख सकते हैं। आप चाहें तो इसे हाथ से भी निचोड़ सकते हैं, निचोड़ के निकाल सकते हैं।
तो फाइनली फ्रेंड्स, यहाँ हम इस तरीके से सारे नींबू के रस को निकाल लिए हैं। देखिए इसके अंदर कितना रस आ चुका है मूली और मिर्ची के अंदर। अभी इसमें कुछ नहीं डालने की ज़रूरत है, इसमें थोड़ा सा अजवाइन पड़ेगा। पाचन के लिए अजवाइन तो बहुत ही अच्छा होता है, बहुत अच्छा माना जाता है। और इसमें नमक की क्वांटिटी जो होती है वह दो गुना तीन गुना डालना चाहिए, क्योंकि नींबू होता है, नींबू नमक को एब्जॉर्ब करता है। और थोड़ी सी हल्दी डाल देंगे बस, नमक, हल्दी, अजवाइन बस। अदरवाइज़ हमें किसी भी चीज़ की इसमें ज़रूरत नहीं है फ्रेंड्स। और इसे बहुत अच्छे से मिक्स करेंगे और मिक्स करके इसे दो दिन तक हम ढक के धूप में रखेंगे। धूप में क्या होगा, जो नींबू है, वो सॉरी <laughs> जो मूली है वो खट्टापन हो जाएगा, मिर्ची पक जाएगी, फिर तो इसका टेस्ट और स्वाद तो आप पूछो ही मत, कितना लाजवाब होगा। तो यहाँ मैंने सभी को मिक्स कर लिया। चलते हैं धूप में रखने और दो दिन बाद आपको दिखाते हैं इसका कलर और मिर्ची का कलर, दोनों में देखना फ़र्क कितना हो जाएगा। तो इसे हम धूप में रख देते हैं फ्रेंड्स दो दिन के लिए।
फ्रेंड्स, मैंने इसे पूरे दिन धूप में रखा है, दो दिन हो चुके हैं।
तो ये दो दिन हो चुका है, आप देखिए मिर्ची भी पकनी स्टार्ट हो चुके हैं, जूस के अंदर मूली भी काफ़ी खट्टी खट्टी हो चुकी है।
आप देख सकते हैं मिर्ची का कलर भी बिल्कुल सूखने सूखने सा हो गया है और मूली भी, और ये काफ़ी टेस्टी लग रहा है खाने में, बहुत खट्टा खट्टा सा।
अभी इसे दाल चावल के साथ आप खाओ तो आप बोल बोलोगे कितना टेस्टी अचार बना हुआ है। तो ये थी मेरी आज की रेसिपी फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट recipe में नेक्स्ट वीडियो के साथ।
तो मिलते हैं फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट recipe के साथ।
तब तक के लिए टेक केयर, धन्यवाद, बाय बाय।
तब तक के लिए टेक केयर, धन्यवाद, बाय बाय।